अस्सलाम वालेकुम जी, उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे और ख़ुश होंगे। अच्छा जी, ये मैंने आज पराठा बनाया था, इसमें मैंने क्या डाला था ये मैं नहीं बताऊंगी। बेसिकली ये मैंने बनाया था नमक मिर्च प्याज वाला पराठा। इसको शायद वैसे पंजाबी में ऐसे पराठे या ऐसी रोटी को missi roti कहा जाता है। तो बस मैं ये बना लेती हूँ जब मेरा दिल चाह रहा होता है ना, तो अभी बस मैंने इसको ऐसे तैयार करके अपना नाश्ता रखा। और ट्रस्ट मी, ये पराठा इतना टेस्टी बनता है ना कि बस देख के ही मेरे तो मुंह में पानी आ जाता है, मुझे तो बहुत ही पसंद है। तो रेसिपी की रेसिपी भी मैं आपको देती हूँ, उससे पहले मैं ये नाश्ता बना लूँ। <laughs> नाश्ता बेसिकली मैं पहले बना रही थी, तो मैंने सोचा कि पहले सबसे चाय बना लेती हूँ। इधर मैंने चाय बनने के लिए रख दी थी, दूध रखा, दूध में पत्ती डाली और बस चूल्हे पे चढ़ा दिया उसको। और उसके बाद बस उसे पकने दिया, पकने दिया, पकने दिया, थोड़ा इतना भी नहीं पकने देना। देखा, कवर किया, हटाया, चाय तैयार।
यहाँ पे एक्चुअली मैंने सोचा था कि पहले मैं चाय बना लूँ, सालन गर्म कर लूँ, फिर मैं फटाफट से पराठे बनाऊँगी। तो चाय मैंने तैयार करके रख ली थी। यहाँ पे अभी मैं अब्बू के लिए पराठे बनाने लगी थी। तो यहाँ पे पराठे बनाते बनाते ही बस मेरे जहन में एक आइडिया आया कि क्यों ना आज मैं missa pratha बना के खाऊं, मतलब नमक मिर्च वाला पराठा। और वैसे भी मुझे पसंद है, तो अक्सर यूजुअली मैं वो खा लेती हूँ। तो यहाँ पे बस मैंने अब्बू के लिए पराठे बनाना शुरू किए थे, फटाफट से नाश्ता बनाया और उनको दिया। और जब अभी तक मेरा कोई प्लान नहीं था, ये पराठा बनाने तक मेरा कोई प्लान नहीं था कि मैंने वो पराठा बना के खाना है। अभी जब मैंने ये दूसरा पराठा बना लेना ना, जैसे ही मैंने तीसरा पेड़ा पकड़ के बेलने पे रखा तो पता नहीं मुझे क्या ख्याल आया, मैंने सोचा नहीं आज हम missa pratha खाएंगे। तो फिर वहाँ से मेरी उसकी प्रिपरेशन स्टार्ट होती हैं। यहाँ पे जी मैं अपना माइंड बना के मिस्से पराठे का तो चली गई थी ये अपना धनिया तोड़ने। फ्रेश फ्रेश मैंने सोचा कि यहाँ से थोड़ा सा धनिया निकालती हूँ और हरी लहसुन भी निकाल लूँगी। और यहाँ से मैंने हरा धनिया तोड़ा, फिर मैंने हरी लहसुन तोड़ी। ये फ़ायदा होता है घर में ऐसी कोई चीज़ रखी हो ना तो अचानक आपका कुछ खाने पीने का मूड बने ना तो आप घर में ही तैयार कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा व्यू भी ले लिया था, बादल बने हुए थे और हवा भी बड़ी अच्छी चल रही थी और इतना कोई प्यारा आसमान लग रहा था ना। तो फिर मैंने यहाँ से भी वीडियो बना ली थोड़ी सी। देखिए कितना कोई खूबसूरत है, क्या शान है अल्लाह पाक के। चलें जी, बहुत हो गई कैप्चरिंग, तो अब चलते हैं हम अपनी रेसिपी की तरफ, चलते हैं किचन की तरफ।
ये पराठा बनाने के लिए यहाँ पे मुझे जितने स्पाइसेस चाहिए थे अकॉर्डिंगली मैंने लाल मिर्च पाउडर लिया था, कुटी हुई लाल मिर्च ली थी, थोड़ा सा नमक ले लिया था जितना मुझे चाहिए था, थोड़ा सा अनारदाना भी लिया था, इसको मैं थोड़ा सा हल्का सा पीस के डालूँगी। और थोड़ा सा गरम मसाला कुटा हुआ लिया था। यहाँ पे मेरे पास ऑरिगेनो लीव्स पड़े थे, मैंने वो भी डाल लिए थे क्योंकि मुझे इनका टेस्ट अच्छा लगता है। और इसके अलावा जी यहाँ पे मेरे पास आधी से भी आधी थोड़ी सी बिल्कुल प्याज जितनी मुझे रिक्वायर्ड थी उसको मैंने बारीक काट लिया था। और यहाँ पे है जी आपके सामने हरा धनिया और हरी मिर्च।
हरी मिर्च इसलिए मैंने थोड़ी सी बिल्कुल ली थी क्योंकि जो लंबे वाली मिर्चें होती हैं ना, बारीक वाली, वो बड़ी कड़वी सी आ रही हैं। तो फिर जो टेस्ट है वो बड़ा स्पाइसी और कड़वा सा आ जाता है तो इसलिए मैंने बस थोड़ी सी वो ली थी। अब ये सारी चीज़ें मैं पराठे को बेलने, बेलते हुए स्प्रिंकल कर लूँगी। ये मैंने आपको क्वांटिटी और चीज़ें पहले इसलिए बताई हैं कि आपको आसानी से याद रहे कि मैंने क्या डाला था। तो अभी मैं जब पेड़ा बनाऊँगी, ये सारी चीज़ें उस पर स्प्रिंकल करूँगी और उसको अच्छे से बेल लूँगी। तो चले मैं आपको बेलते हुए दिखाती हूँ।
अब जी आपने इस तरह से इसको पेड़े को बना के दस मिनट के लिए रख देना है, ठीक है। अगर आपके पास टाइम हो, अगर ना भी हो तो आप फ्रेश भी बना सकते हैं, लेकिन अगर आप, आप रख देंगे, थोड़ा सेट होने देंगे तो ये इसका टेस्ट ना बहुत इन्हांस हो के आता है। तो आप इसको रख दें। अब आपके सामने मैं बेल के पका रही हूँ इसे, क्योंकि मैंने वेट नहीं किया था, मैंने जल्दी बना लिया था। लेकिन अगर आप रखें तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो जी यहाँ पे मेरा बेहतरीन किस्म का पराठा बन के बिल्कुल तैयार था खाने के लिए। अब मैंने इसके लिए चाय साथ ली थी, आप चाहें तो आप इसको दही के साथ भी खा सकते हैं। नाश्ते से फ्री होने के बाद मैं आ गई थी कपड़ों की तरफ। मैंने सोचा था कि बस इन्हें फटाफट से तह लगा के रख लूँ, क्योंकि ये धोए थे तो ये बाहर ही रखे हुए थे, अभी तक मैंने इन्हें कबर्ड में नहीं रखा था। तो यहाँ मैं बस इन्हें तय करूँगी आज। आज की वीडियो को मैंने ना ज़्यादा लंबा नहीं किया था, बस इन्हीं छोटे मोटे कामों को दिखा दिया था, आपको एक रेसिपी बता दी है पराठे की, आप उसे ज़रूर ट्राई करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नई आने वाली वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। और यहाँ पे बस आपकी बहन अच्छे से कपड़े समेट रही है, तह लगा रही है और उनको संभाल रही है।